हेलो गाइट्स वेलकम बैक यूटूब माई चैनल और आप सब लोग कैसे हैं आई होब आप सब लोग बढ़िया होंगे तो आज हम करने वाले हैं ये केस्टर ओयल से अपने चहरे को साफ तो कैसे करना है और ये मैंने ली है मिट्टी तो देखते हैं कैसे करना है तो मैंने यहां पे लिया है यहां पे मैंने ली है थोड़ी सी ये जो है मिल्टानी मिक्टी इसको मैंने भी वो दिया था रात को तो कुछ ऐसे हो गई है तो ये भीक एकदम सारी मिक्स हो जाएगी एकदम चिक्नी जासे हो जाएगी तो इसको लेना है हमको एक चमच ये मैंने आप लोग ला सकते हैं और दूसरा जो लिया है मैंने वो लिया है अलो वीरा और ये अलो वीरा है अलो वीरा जैल तो इसको लिया है इसको भी मुझे लेना है कितना लेना है मैं भी बताती हूँ ये है कैस्टरोल ओयल तो इसकी लेनी है चार पांच बुंदें और यहां पे ल है मैंने जैतुन का तेल तो यह देखिए जैतुन का तेल है और यहां पर मैंने दो चार बुंदे मुझे चाहिए इसकी रोज वाटर की तो यह रोज वाटर है तो चलिए फिर करते हैं स्टार्ट और यहां पर ले लिए है एक कटोरी मैंने और एक कटोरी लिया है और मुझतानी मिट्टी को थोड़ा सा ऐसे मिक्स कर लेते हैं ताकि ये पूरी अच्छी तरह से घुल जाए और स्मूथ हो जाए थोड़ी सी तो इसको विगोने के बाद ऐसे करके इसको मिला लीजिए ताकि ये स्मूथ हो जाए और अपने चेहरे पे इसको हम लगा सकें और ये देखिए ये एक चमथ मैंने ले लिया है और इसको अलग करके रख देते हैं और यहां पे मैंने ली है ये हनी की आच से दस बूंद लिया है मैंने हनी इसको भी मिक्स कर देते हैं तो इसको भी हम मिक्स कर देते हैं इसके अंदर और यहां पे मैंने लिया है ऐल बिजाए इसको भी एक चम्म चंप लेना है तो ये कैसे निकलेगा अब हैसे नहीं निकलेगा ये तो पहले हम इसमें डाल लेते हैं ये वाले चावल Ata चो इसको attitude है और शी से हम निकाल लेते हैं ऐलो वीडा जैल तो अधा चम, आधे चमुष से भी तोड़ा सा कम जा है, और शी सा डाल लेते हैं किस्टर में हूँ वह तो इसको हमने चार अगली से और इसको भी अलग रखना है खमंच को और अब ले लेते हैं केस्टर ओयल की चार पांच बूंदें तो इसको भी ले ले लेते हैं ये देखिए इसके अंदर ये चार पांच बूंद इसकी हो चुकी है और इसको लग रख देते हैं इसको भी मिक्स कर देते हैं इसके साथ में और अब ले लेते हैं हम ऑलिव ओयल य इसको भी हम तो से तीन वूंद ले ले लेते हैं इसके अंद़तों प्जाइब हैं बार्ताॆ अब कर लेते हैं इस एलोवीरा को भी हम लगा देते हैं ढखकन और रख देते हैं एक साइड और दो चार बून हम ले लेते हैं इसकी गुलाव जल यानि की रोजवाटर की मेरे इसमें दो चार बून ही है क्योंकि ये मेरा खत्म हो चुका है तो ये डाल लेते हैं ये डाल लिया है हमने एलोवीरा जैल अब कर देते हैं इसका किलींजर का बाद में करेंगे पहले हम कर लेते हैं इसको mix और कर लेना है तो इससे देखिएगा आपका चाहरा एकदम, स्मूथ और एकदम मुलायम हो जाएगा और साफ हो जाएगा इसको हफ़ते में दो से तीनवल लगाने से दाग धबे वगएरा दूर हो जाते हैं और एक बार जरूर लगाईएगा लगाके एक महिना ट्राइ करिए आपका चहरा कितना अच्छा स्मूथ हो जाएगा तो आप मुझे खूद ही मैसेश करके बताएंगे कि मैडम आपका ये नुस्का तो बहुत ही अच्छा था जो कि हमने लगाया है और इसमें से एक भी चीज को स्किप ना करिएगा क्योंकि सारी चीन ही फाइदे बन है तो इसको हम पो कर लिया है हमने एक दम एक पेस्ट बना लिया है ये देखिए पेस्ट बन चुका है हमारा एक दम स्मूथ तो इसको हम पो लगाना है और मैं लगाऊंगे अपने हाथों की साहिता से और यह हम एक बार हाथ से भी मिक्स कर लेते हैं तो यह देखिए इसको एकदम से सारा निकाल लेना है चम्मस से आप चाहे तो कोई सा भी चम्मस ले लीजिए और इसको मैंने रख जा है अलग और इसको अब हम थोड़ा सा उगली से ऐसे मिक्स कर लेंगे ताकि अच्छी तरह मिक्स हो जाए चम अच्छी तरह मिक्स नहीं होता है और इसको हमने कर लिया है मिक्स और अब देखिएगा अब हम इसको लगा लेते हैं सबसे पहले हमको क्या करना है अपने हाथ को वाश करना है वास करने के लिए मैंने यहां पे वाटर रखा हुआ है तो चलिए तो मैं एक बाउल में वाटर पानी लेके आ गई थी तो इससे हम कर लेते हैं अपने जो हाथ पे मैं दिखा देती हूँ आपको हाथ पे पहले क्लीन करना है और यह पहले अपने चेहरे को एकदम साफ कर लेना है पानी से या फिर गलाब जल से साफ कर लीदिये यानि कि यह रोज वाटर से और यह देखिए हम अपने हाथ को ऐसे करके मैं यहाँ पे हाथ को दिखा रही हूँ आप लोग अपने चेहरे पे लगाएगा बहुत जादा फायदे मन्द चीज है यह जो पेस्ट बनाया है मैंने बहुत ही फायदे मन्द है और अब मैं इसको क्लिंजर से साफ कर लूँगी तो क्लिंजर लगा लेना है इसके पर स्प्रे कर लेना है तो ये देखिए मैंने स्प्रे कर लिया है और इस पंच की सायता से इसको एकदम ऐसे करके साफ कर लेना है अपने चेहरे को इसको लगाने के बाद ये देखिए अब लगाना है हमको ये वाला पेस्ट जो हमने बनाया है तो ये देखिए हाथ में ले लिया है और इसको ऐसे लगाना है यानि की अपने सेहरे पे फूरे में ऐसे करके लगा लीजिए जैसे आप ब्लीस करती हैं वैसे ही इसको लगाना है और मैं ये गूठी निकाल देती हू क्योंकि इंग उठी मेरी में बज रही है और यहां पर मैंने यह देखिए ऐसे करके लगा लेना है अपने चेहरे पर पूरे में ऐसे करके लगा लीजिए और यह बहुत जादा फाइदेमंद है और यह जब ड्राइव हो जाएगा तो ड्राइव होने के बाद इसमें पॉर्टल से स्प्रे करिए पहले इसको गिला करिए फिर दीरे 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 इसको इस पंच गिला करके अपने चेहरे से इसको हटाईए और ठंडे पाने से अपने चेहरे को वाश कर लीजिए और वाश करने के बाद इसमें जुक्या करना है फिर अभी मैं बताती तो आप बने रही है मेरे साथ तो यह करना है ऐसे यह देखिए गदम स्मूट और एकदम अच्छा सा यह पेस्ट बन चुका है और जो हमने लगा लिया है अपने हाथ पे और आपको लगाना है अपने चेहरे पे अगर आपको अपने पूरे हाथ साफ करने हैं तो आप इन सखाना है एकदम से जब यह सूप जायेगा तब है इसको हमको वास करना है मैं आपको दिखाने के लिए ऐसा दिखा रही हूं इसको पास मिल्ट हम लगे रहन देना रहन देते हैं और तो यह काफी मेरा यह सूप चुका है और आपको बहुत अच्छी तरह से इसको चेहरे स स् tąकाना है स्टाने के बाद इसको आपको जिवास करना है अच्छी तरीके से तो हम अब इसको हटा लेते हैं अर हटाने के लिए मैं यहाँ पयोफ स्पंच का इस्तिमाल के लिए हूं मैंने ए एक बॉइल में पानी ले लिया है और पानी के बाद मुझे ऐसे करके इसको मैं हटा रही हूँ और ऐसे ही आपको चहरे से भी हटाना है और हटाने के बाद आप क्या करना है मैं भी बताती हूँ तो इसको पहले हम हटा लेते हैं तो ये देखिए और फिर मैं आपको दिखाती हूँ और अब इसको थोड़ा हटा लेने के बाद इसको वास कर लेना है ताकि एक्षी तरह से हमारा जो ये मिक्टर हमने बनाया है ये हमारा एक्षी तरह से निकल जाए तो इसको हम मैं वास कर लेती हूँ तो मैंने ये वास कर लिया है और मैं इसको टॉवल की सायता से अब पोच लेती हूँ तो ये देखिए पोचने के बाद देखिए कितना हाथ साफ हो चुका है और ये वाला हाथ देखिए और ये वाला हाथ देखिए आपको खुदी नजर आ रहा होगा और ये देखिए कितना साफ नजर आ रहा है और इसको देखिए आ रहा है ना दोनों में अंतर तो ये देखिए मेरे हाथ ये वाले में मैंने नहीं किया है और ये वाले में मैंने साफ किया है तो आपको भी देख पाएंगे कि कैसा मेरा साफ हो चुका है ये वाला हाथ मैंने यहां तक लगाया था तो ये देखिए और ये वाला हाथ देखिए कैसे नज़र आ रहा है तो इसको आप खबते में दो बाल लगाइए और इसके बाद क्या करना है हमको कर देनी है थोड़ा सा ये वाला ओलीव ओईल और ये जो केस्टर केस्टर ओईल है और ये ओलीव ओईल से थोड़ी सी इसको मसाज कर देनी है तो ये देखिये मैं मसाज कर रही हूँ थोड़ा सा लेना है इसको जादा डल गया था मुझे और ये इसको पहले ऐसे करके मसाज कर देनी है यानि कि आपको अपने चेहरे पे करनी है मैं आपको हाथ पे दिखा रही हूँ लेकिन आपको अपने चेहरे पे करनी है और इस पॉयल से अगर आप दिन में सौरी हफते में आप अगर दो बार अपने चेहरे की मसाज करेंगी तो आपका चहरा बहुत अच्छा स्मूथ हो जाएगा और बिल्कुल भी जूरियां वगरा नहीं पढ़ेंगी तो ये देखिए मसाज करनी है अपने हलके हलके हाथों से करनी है ज़्यादा दबा के आपको नहीं करनी है सिफ हलके हाथ से करिए अपने चेरेует मसाज पस-पास मिनट के लिए और ठोड़ा सा ये वरला यल लगा लेते हैं यहांने नियुक्त क्था थे ले लिया है क्योंकि ऐसे कर लेने से गिरेगा नहीं। अर्द मेरे हाथ अव्या पलटूंगे तो यह घिर जाएगा तो यह देखिए हम कर लेते हैं ऐसे मसाज अब देखिए आप देखिए मेरा आप कैसे चमक गया है एक दम और ऐसे ही आपका चहरा भी चमक जाएगा आपका चहरा भी ऐसे ही चमकने वाला है क्योंकि हमने कर ली है इसकी मसाज ओयल से ओलिव ओयल और कैस्टर ओयल से तो आप भी ہफते में दो बार इसकी मसाज करिये और 2 लुए भार ही ये मिंचर में मिलाकर वीमता है मैंने आपको बन अना दिखा दिया ऐसे ही लगाना है तो इसको भी लगाए और इससे की मसाज़ भी करियो कितना अच्छा मेरा हाथ देखी गरंग हो गया ना साफ यह देखिए इसके हाथ को देखिए यह वला हाथ देखिए और यह वला हाथ देखिए कितना फरक हो गया है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही वीडियो में लेके आँँ आपके लिए तो मैसेज ज़रूर करिएगा तो इसी के साथ करती हूँ ब्लॉक का एंड बाइ बाइ